एक बार की बात है, एक गैंग ने एक बड़े bank को लूटने का प्लान बनाया। गैंग के चार सदस्य थे, राज, रिया, रोहन और राहुल। राज गैंग का लीडर था, जो बहुत होशियार और चालाक था। रिया राज की प्रेमिका थी, जो बहुत खूबसूरत और बोल्ड थी। रोहन गैंग का हैकर था, जो किसी भी सिस्टम को हैक कर सकता था। राहुल गैंग का ड्राइवर था, जो बहुत तेज और निपुण था। गैंग ने bank की सुरक्षा और रूट का रिकी लिया और एक दिन चुना, जब bank में सबसे ज्यादा कैश होता था। वे ने अपने आप को bank के कर्मचारियों के रूप में ड्रेस किया और bank में घुस गए। राज और रिया ने bank मैनेजर को बंधक बना लिया और उससे लॉकर का कोड मांगा। रोहन ने bank के सिस्टम को हैक करके अलार्म और कैमरे बंद कर दिए। राहुल ने बाहर गाड़ी खड़ी की और भागने के लिए तैयार रहा। राज और रिया ने लॉकर से सारे पैसे निकाले और एक बग में डाले। वे bank से निकलने ही वाले थे कि उन्हें पता चला कि पुलिस आ गई है। राज ने रोहन को फोन किया और पूछा, रोहन, तुमने तो कहा था कि अलार्म बंद है, फिर पुलिस कैसे आ गई? रोहन ने कहा, राज, मुझे नहीं पता, शायद किसी ने टिप दे दी हो, तुम जल्दी से भागो, मैं भी आ रहा हूं। राज ने राहुल को फोन किया और कहा, राहुल, पुलिस आ गई है, तुम गाड़ी चलाओ, हम आ रहे हैं। राहुल ने कहा, राज, मुझे भी नहीं पता, मैं तो यहां खड़ा हूं, तुम जल्दी आओ। राज और रिया ने bank से बाहर निकलकर गाड़ी में बैठ गए। राहुल ने गाड़ी को तेज चलाया और पुलिस को पीछे छोड़ने की कोशिश की। रोहन ने अपना लैपटॉप लेकर गाड़ी में कूदा और कहा, राज, मुझे लगता है कि हमें धोखा दिया गया है, किसी ने हमारा प्लान पुलिस को बता दिया है। राज ने पूछा, कौन हो सकता है? हम चारों को छोड़कर किसी को नहीं पता था। रोहन ने कहा, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे एक बात पता है, हमें इस गाड़ी से उतरना होगा। ये गाड़ी ट्रैक हो रही है, पुलिस ने हमारी गाड़ी का नंबर पता कर लिया है। राज ने कहा, तो फिर हम क्या करें? हमें तो इस गाड़ी से ही भागना है। रोहन ने कहा, नहीं राज, हमें इस गाड़ी को छोड़कर किसी और गाड़ी में बदलना होगा। मुझे एक जगह पता है जहां हमें एक नई गाड़ी मिल सकती है। राहुल, तुम वहां चलो। राहुल ने कहा, ठीक है रोहन, तुम मुझे रास्ता बताओ। राहुल ने रोहन के कहने पर गाड़ी को एक छोटे से गांव की तरफ मोड़ा। वहां उन्हें एक खाली गाड़ी मिली जिसमें चाबी भी थी। राज, रिया, रोहन और राहुल ने अपनी गाड़ी को छोड़कर उस गाड़ी में बैठ गए। राज ने राहुल को कहा, राहुल, तुम इस गाड़ी को चलाओ, हमें जल्दी से शहर से बाहर निकलना है। राहुल ने कहा, ठीक है राज, लेकिन हमें कहाँ जाना है? राज ने कहा, हमें एक सुरक्षित जगह पर जाना है जहां हमें कोई नहीं ढूंढ सकता। मुझे एक ऐसी जगह पता है। रोहन, तुम मुझे अपना लैपटॉप दो, मुझे वहां का पता बताना है। रोहन ने राज को अपना लैपटॉप दिया। राज ने उसमें एक एड्रेस टाइप किया और राहुल को दिखाया। राहुल ने उस एड्रेस को देखकर हैरान हो गया। वो एड्रेस उसके घर का था। राहुल ने राज से पूछा, राज, ये तुम्हारा पता है? राज ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं राहुल, ये तुम्हारा पता है। राहुल ने चौंक कर कहा, क्या तुम मुझे मेरे घर ले जा रहे हो? लेकिन क्यों? राज ने कहा, क्योंकि तुमने हमें धोखा दिया है राहुल। तुमने हमारा प्लान पुलिस को बता दिया है। तुम ही हो वो गद्दार जिसने हमें फंसाया है। राहुल ने घबराकर कहा, नहीं राज, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। मुझे विश्वास करो, मैं तुम्हारा दोस्त हूं। राज ने कहा, अब तुम्हारी बातों पर विश्वास नहीं कर सकता राहुल, मुझे सबूत मिल गए हैं। रोहन, तुम उसे बताओ। रोहन ने अपना लैपटॉप खोला और राहुल को एक ऑडियो क्लिप सुनाई। उसमें राहुल की आवाज़ थी जो पुलिस को गैंग के प्लान के बारे में बता रहा था। राहुल ने सुनकर चौंक गया। वो अपनी आवाज़ को पहचान गया। वो बेहोश होने लगा। राज ने कहा, अब तुम्हें सच्चाई का पता चल गया है राहुल। तुमने हमें बेवकूफ़ बनाया है, लेकिन अब तुम्हारा खेल खत्म हो गया है। हम तुम्हें तुम्हारे घर पर छोड़ देंगे और फिर पुलिस तुम्हें गिरफ्तार कर लेगी और हमारे पैसे का हिस्सा भी हम तुमसे वापस ले लेंगे। राज ने राहुल के पास बैठे रिया से कहा, रिया, तुम राहुल के बग में से हमारे पैसों का हिस्सा निकालो और उसे अपने बग में डालो। रिया ने राहुल के बग को खोला और उसमें से पैसों की गिनती की। वह हैरान हो गई क्योंकि उसने देखा कि राहुल के बग में सिर्फ नोटों की फोटोकॉपी थी। वह राज को बताने लगी, लेकिन उससे पहले राहुल ने अपनी आंखें खोली और एक बटन दबाया। उसके बटन दबाने से उसकी गाड़ी में एक बम फट गया। राज, रिया, रोहन और राहुल सब मर गए। ये सब देखकर पुलिस भी चौंक गई। वे गाड़ी के पास पहुंचे और उसमें से एक फ़ोन निकाला। उस फोन में एक रिकॉर्डिंग चल रही थी। उसमें राहुल की आवाज़ थी जो कह रहा था, नमस्ते, मैं राहुल हूँ। मैं एक अंडरकवर ऑफिसर हूँ। मैंने एक गैंग को जासूसी करके उनका प्लान पुलिस को बताया है, लेकिन वे लोग मुझे पकड़ लिए हैं। वे मुझे मारने वाले हैं, लेकिन मैंने उन्हें धोखा दिया है। मैंने उनके पैसों की जगह फोटोकॉपी रखी है और मैंने अपनी गाड़ी में एक बम लगाया है। जब वे लोग मुझे मारने की कोशिश करेंगे तो मैं बम फोड़ दूंगा और मैं उन सबको ले जाऊंगा। मुझे माफ़ करना, मैं अपना कर्तव्य निभा रहा हूँ। जय हिंद। पुलिस ने राहुल की बहादुरी को सलाम किया। वे उसके परिवार को उसकी शहादत की खबर दी। राहुल के परिवार ने उसका अंतिम संस्कार किया। राहुल को एक शहीद के रूप में याद किया गया।